चोर को खासी और संत को दासी मुसीबत में डाल देती है जुको केवल उतना ही जितना सही हो, बेवजह जुकना केवल दूसरों के अहम को बढ़ावा देता है जो तुम्हारी बात सुनते हुए इधर उधर देखे उस पर कभी विश्वास न करो जरूरत से ज्यादा वक्त और इज़्जत देने से लोग आपको गिरा हुआ समझने लगते हैं प्यार देने से बेटा बिगडे, भेद देने से नारी, लोग देने से नौकर बिगडे, धोखा देने से यारी, गुन मिले तो गुरु बनाओ, चित्र मिले तो चेला, मन मिले तो मित्र बनाओ, वर्ना रहो अकेला उनके साथ जरूर रहो जिनका वक्त खराब है पर उनका साथ छोड़ दो जिनकी नियत खराब है समस्या आपको समाप्त करें इससे पहले ही समस्या को जड़ से समाप्त कर देना चाहिए जो भी निर्दोश के लिए पीडादाई व अनर्थकारी हो उसे नश्ट कर देना चाहिए मूर्खता कश्ट दायक है योवन भी कश्ट दायक है और सबसे अधिक कश्ट दायक है दूसरे के घर में निवास करना जो मनुष्य निश्चित को छोड़ कर अनिश्चित के पीछे भागता है उसका निश्चित कार्य भी नश्ट हो जाता है बडो के पैर चूने के लिए आप जितने नीचे जुपते हैं जीवन में आप उतने ही उपर उठते हैं बुद्धिमान चुप रहते हैं, समझदार बोलते हैं और मूख बहस करते हैं दूसरों को नीचा दिखाने से बहतर है कि आप अपने स्तर को उचा करें लोग पैसे वालों को महत्व देते हैं, चाहे सामने वाले व्यक्ति का चरित्र इरादा और आत्ते कैसी भी क्यों ना हो प्रशंसा से बचो, यह आपके व्यक्तित्व की अच्छाईयों को घुन की तरह चाट जाती है जीवन के तीन मंत्र आनंद में वचन मत दीजिए, क्रोध में उत्तर मत दीजिए, दुख में निर्नय मत लीजिए जिन लोगों में लज्जा का गुन न हो, जो किसी भी गलत कार्य को करने में संकोच न करें, उनसे मित्रता नहीं करनी चाहिए स्वाभिमान इतना भी मत बढ़ाना की अभिमान बन जाएं, और अभिमान इतना भी मत करना की स्वाभिमान मिट जाएं दुष्टों और कांटों से बचने के केवल दो ही उपाए है, जूतों से उन्हें कुचल डालना या उनसे दूर रहना तपस्या अकेले में अध्ययन दो के साथ, गाना तीन के साथ, यात्रा चार के साथ, खेती पाँच के साथ और युद्ध बहुत से सहायकों के साथ होने पर ही उत्तम होता है समाज में बदलाव इसलिए नहीं आता क्योंकि गरीबों में हिम्मत नहीं है, मध्यम को फुर्सत नहीं है और अमीर को जरूरत नहीं है समझदार व्यक्ति को दूसरों के बल पर साहस नहीं करना चाहिए किसी के बुरे वक्त पर हसने की गलती मत करना, ये वक्त है, चहरे याद रखता है जिन्हें भाग्य पर विश्वास नहीं होता, उनके कार्य पुरे नहीं होते अन्न के सिवाए कोई दूसरा धन नहीं है, भूख के समान कोई दूसरा शत्रु नहीं है सोने के साथ मिलकर चांदी भी सोने जैसी दिखाई पड़ती है, अर्थात सत्सन का प्रभाव मनुष्य पर अवश्य पड़ता है शरीर से सुन्दर होने वाली महिला आपको केवल एक रात खुशी दे सकती है, लेकिन दिल से सुन्दर होने वाली महिला आपको जिन्दगी भर सुख देती है इसलिए दिल से सुन्दर होने वाली के साथ विवाह करना ज्यादा अच्छा होगा संबंध इसलिए नहीं सुलच पाते क्योंकि लोग दूसरों की बातों में आकर अपनों से उलज जाते हैं शुक्र है कि मौत सबको आती है वरना अमीर लोग तो इस बात का मजाक उड़ाते की गरीब था इसलिए मर गया जिन्दगी की रेस में जो लोग आपको दौड़ कर नहीं हरा पाते हैं वही आपको तोड़ कर हराने की कोशिश करते हैं सबसे बड़ा गुरु ठोकर है खाते जाओगे, सीखते जाओगे दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको इन विचारों से कुछ सीखने को जरूर मिला होगा जो कोट्स आपको पसंद आये हो उन्हें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं अगर आप चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना न भूले झाल खिर लूर उन्हें है तो सब्सक्राइब करना न भूले पस्तों आप पस्तों आपको जापको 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 एंट